नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक खेल पुरस्कार 2022 से संबंधित टॉप 50 प्रश्न लेकर आया हूं, जो कि मैं बहुत ही तेज़ी से सारे प्रश्न कराऊंगा दोस्तों, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो 2022 और 23 में आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तो इसे लास्ट तक जरूर देखिएगा। और वीडियो पसंद आए दोस्तों तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है दोस्तों कि एशिया कप 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी श्रीलंका ने। श्रीलंका ने सबसे पहले 1986 में एशिया कप का खिताब जीता था। इसके बाद 1997, 2004, 2008, 2014 और अब 2022 में टीम ने टाइटल अपने नाम किया है और भारत ने सबसे ज़्यादा 7 बार यह खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन, खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 पदक तालिका में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी हरियाणा, जो कि हरियाणा मेजबान भी था और यह 2021 की पदक तालिका में 52 स्वर्ण पदक के साथ शीर्ष स्थान हासिल किया है। और महाराष्ट्र 45 स्वर्ण, 40 रजत और 40 कांस्य पदक जीतकर 125 पदकों के साथ दूसरे स्थान पर रहा है। और कर्नाटक की बात करें तो यह तीसरे स्थान पर 22 स्वर्ण पदक के साथ तीसरे स्थान पर रहा है। अगला है आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2022 का पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी तुर्की। बात करें पहले स्थान की तो तुर्की था जिसने स्वा-, 5 स्वर्ण, 0 रजत, 2 कांस्य कुल 7 पदक जीता था। और दूसरे स्थान पर आयरलैंड था जिसने कुल 2 पदक जीता था। तीसरे पर कनाडा, चौथे बात करें तो अपना भारत देश था जिसने 1 स्वर्ण और 2 कांस्य कुल 3 पदक जीता था। अगला है यूएस ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी सी अलकराज गॉर्फिया। बता दें कि पुरुष एकल में सी अलकराज गॉर्फियो जो कि यही हैं, इन्होंने जीता है। और रनर अप कौन थे तो सी रूडो थे। और महिला एकल की बात करें तो आई स्वीटेक और रनर अप ओ जबेउर थे। अगला क्वेश्चन, अंडर 17 महिला एशिया कुश्ती चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी अपना देश भारत ने। भारत की महिला कुश्ती टीम ने किर्गिस्तान में के बिश्केक में अंडर 17 एशियाई चैंपियनशिप का खिताब जीत लिया है। भारत 8 स्वर्ण, 1 रजत और 1 कांस्य पदक यानी के साथ 235 अंक लेकर शीर्ष पर रहा और जापान 183 अंक के साथ दूसरे और मंगोलिया 138 अंक के साथ तीसरे स्थान पर रहा। अगला क्वेश्चन, डायमंड लीग ट्रॉफी 2022 का खिताब किसने जीता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी नीरज चोपड़ा। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है दोस्तों। इसको बता दें कि जो नीरज चोपड़ा है वो डायमंड लीग ट्रॉफी जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। इन्होंने 88.44 मीटर भाला फेंक चेक गणराज्य के जैकब वाद लेच्यो को पछाड़ा और जर्मनी के जूलियर वेबर जो कि तिरासी दशमलव सात मीटर के साथ तीसरे स्थान पर रहे। अगला question, badminton tournament Uber cup 2022 का खिताब किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी दक्षिण कोरिया, जो कि बैंकॉक थाईलैंड के इम्पैक्ट एरिना में कोरिया ने एक रोमांचक फाइनल में गैस चैंपियन चीन को हराकर दूसरी बार उबेर कप का खिताब अपने नाम किया और प्रसिद्ध टीम टूर्नामेंट में सोलहवीं बार खिताब जीतने के लिए चीन का सामना कोरिया से था। लगभग 90 मिनट तक चले मुकाबले में दो बार टाई हुआ था। अगला क्वेश्चन, मलेशिया आयु वर्ग रैपिड शतरंज चैंपियनशिप में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी अनिष्का वियानी। अनिष्का वियानी जो कि छह साल की हैं, इन्होंने कुआलालंपुर में मलेशिया आयु वर्ग रैपिड शतरंज चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है और यह धीरूभाई अंबानी स्कूल की पहली कक्षा के छात्रा अनिष्का ने लड़कियों के अंडर छः ओपन वर्ग में संभावित छः में से चार अंक जुटाकर स्वर्ण पदक अपने नाम किया। प्रतियोगिता की बात करें तो यह आठ देशों के प्रतिभागियों ने इसमें हिस्सा लिया था। अगला क्वेश्चन, हीरो पुरुष हॉकी एशिया कप 2022 का खिताब किसने जीता है? राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया की टीम ने रिकॉर्ड पांचवीं बार हॉकी एशिया कप का खिताब जीता है और हॉकी एशिया कप 2022 के फाइनल में कोरिया की टीम ने मलेशिया को हराकर खिताब अपने नाम किया और भारत ने यहां पर कांस्य पदक अपने नाम किया था। अगला क्वेश्चन, बाईसवें दुबई ओपन शतरंज टूर्नामेंट 2022 का खिताब किसने जीता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी अरविंद चिदम्बरम। यह अरविंद चिदम्बरम जिन्होंने जो बाईसवां दुबई ओपन शतरंज टूर्नामेंट है उसका खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन, टाटा आईपीएल 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी गुजरात टाइटंस। गुजरात टाइटंस ने राजस्थान रॉयल्स को हराकर यह अपना पहला खिताब जीता है। अगला question, BBC India sports women of the year award 2021 से किसे नवाजा गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी मीराबाई चानू। बता दें कि जो ओलंपिक रजत पदक विजेता भारोत्तोलन है मीराबाई चानू, इन्हें BBC Indian sports women of the year 2021 का तीसरा संस्करण जीता है और बीबीसी जो कि इमर्जिंग प्लेयर का पुरस्कार 18 वर्षीय क्रिकेटर शेफाली वर्मा को प्रदान किया गया और 2000 में ओलंपिक में पदक जीतने वाली जो पहली भारतीय महिला और पूर्व भारोत्तोलक कर्णम मल्लेश्वरी को बीबीसी लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार प्रदान किया गया। एक क्वेश्चन अगला है, जर्मनी के सुहल में आयोजित आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2022 की पदक तालिका में भारत किस स्थान पर रहा था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी पहले स्थान पर। जो international shooting sports federation junior विश्व कप 2022 जर्मनी के सुहल में आयोजित किया गया था, उसमें आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2022 में भारतीय जूनियर शूटिंग टीम कुल मिलाकर पहले स्थान पर रही और उन्होंने तेरह स्वर्ण, पंद्रह रजत और पाँच पदक सहित कुल तैंतीस पदक जीते और चार स्वर्ण पदकों के साथ इटली जो कि दूसरे स्थान पर रहा था।
अगला question, BBC life time achievement award 2022 किसे दिया गया? अभी अभी मैंने इसका आंसर बताया आपको। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कर्णम मल्लेश्वरी। ये है कर्णम मल्लेश्वरी, ये दिल्ली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की उपकुलपति ही हैं और ये खेल जगत में उनके अतुलनीय योगदान के लिए बीबीसी द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। अगला क्वेश्चन, रणजी ट्रॉफी 2021-22 का खिताब किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश की टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए जो रणजी ट्रॉफी है 2021-22 का खिताब अपने नाम किया है और यह मैच बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में खेले गए, खेला गया था, जिस मुकाबले में एमपी ने मुंबई को 6 विकेट से मात दी थी और मध्य प्रदेश जो कि पहली बार रणजी ट्रॉफी का खिताब जीता है। अगला question, tennis tournament French Open 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो इसको जीता है राफेल नडाल ने। बता दें जो फ्रेंच ओपन 2022 के विजेताओं की यहाँ पे सूची है, आप इसे जरूर देख लीजिए। जैसे पुरुष एकल में राफेल नडाल और उप विजेता कैस्पर रूड थे। महिला एकल की बात करें तो ईगा स्वीटेक और उप विजेता कोको गॉस थी और पुरुष युगल, महिला युगल, मिश्रित युगल, यहाँ पे सारे विजेता और उप विजेता का नाम दिया है, आप इसे जरूर देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, 24वें ग्रीष्मकालीन बधिर ओलंपिक 2022 की पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी यूक्रेन। जो 24वां डेफ ओलंपिक हुआ था उसमें यूक्रेन शीर्ष स्थान पर रहा था। अगला क्वेश्चन, फुटबॉल टूर्नामेंट एएफसी महिला एशिया कप 2022 का खिताब किस देश की टीम ने जीता है? तो इसे जीत लिया है चीन की टीम ने। चीन ने जो 6 फरवरी 2022 को दक्षिण कोरिया को 3-2 से हराकर एएफसी महिला एशिया कप का खिताब जीता है और चीन ने 2006 में पिछली चैंपियन के बाद से अपना रिकॉर्ड 9वां खिताब जीता है और दक्षिण कोरियाई महिला फुटबॉल टीम ने पहली बार फाइनल में प्रवेश किया था। अगला क्वेश्चन, भारत के जैवलिन थ्रो नीरज चोपड़ा ने कोर्टेन गेम्स 2022 में कौन सा पदक जीता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी गोल्ड मेडल, जो कि जैवलिन थ्रो है ये नीरज चोपड़ा है, इन्होंने कोर्टेन गेम्स 2022 में स्वर्ण पदक जीता है। अगला question, football tournament FIFA club विश्व कप 2021 का खिताब किसने जीता है? तो इसे जीता है चेल्सी ने। देखिए यहाँ पे मैंने फीफा क्लब दो विश्व कप 2021 के सारे विजेता चेल्सी हो गया, उप विजेता पॉल मेराइज, तीसरा स्थान अल अहली, चौथा स्थान अल हिलाल और सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी की बात करें तो थियागो सिल्वा और player of the award Chelsea को मिला था। अगला क्वेश्चन, आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो इसको जीत लिया है ऑस्ट्रेलिया ने। ऑस्ट्रेलिया ने फाइनल में इंग्लैंड को 71 रनों से हराकर 3 अप्रैल 2022 को न्यूजीलैंड के क्राइस्टचर्च में हेगले ओवल में अपने 7वें महिला विश्व कप का खिताब जीता है और player of the tournament Alyssa Healy को मिला और 2022 आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप महिला क्रिकेट विश्व कप जो था बारहवां संस्करण था और यह टूर्नामेंट न्यूजीलैंड में आयोजित किया गया था। अगला question, football tournament Hero Indian women 2022 का खिताब किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी गोकुलम एफसी ने, जो कि हीरो इंडियन वुमेन 2022 का खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन, सैफ अंडर 18 महिला चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी इंडिया वुमेन टीम, जो महिलाओं के अंडर 18 राष्ट्रीय टीमों के लिए अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता का संस्करण झारखंड के JRD Tata sports complex Jamshedpur में आयोजित किया गया था और इस टूर्नामेंट के वैल्यूएबल प्लेयर और highest goal score Linda Kom थी, जिन्होंने कुल पाँच गोल किए थे। अगला क्वेश्चन, मालदीव सरकार द्वारा किस भारतीय क्रिकेटर को स्पोर्ट्स आइकन का खिताब दिया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी सुरेश रैना को। आपको बता दें कि इस समारोह में पूर्व भारतीय क्रिकेटर सुरेश रैना को मालदीव स्पोर्ट्स अवार्ड 2022 में प्रतिष्ठित स्पोर्ट्स आइकॉन पुरस्कार से सम्मानित किया गया और इस पुरस्कार के लिए 16 अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों को नामित किया गया था। रैना को खेल के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया और यह पुरस्कार ऐसे व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है जिन्होंने खेल के माध्यम से सामाजिक प्रगति और परिवर्तन को बढ़ावा दिया है। अगला क्वेश्चन, स्विस ओपन बैडमिंटन 2022 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी जोनाथन क्रिस्टी। जो स्विस ओपन सुपर 300 बैडमिंटन टूर्नामेंट है उसके पुरुष एकल खिताब में भारतीय जो बैडमिंटन खिलाड़ी थे एच एस प्रवीण, इनको इंडोनेशिया के जोनाथन क्रिस्टी से हार गए थे। ये हैं जोनाथन क्रिस्टी और जो भारत के एच एस प्रणय थे वो दूसरे स्थान पर रहे थे। अगला क्वेश्चन, 2022 में पद्म भूषण प्राप्त करने वाले पहले पैरा एथलीट कौन बन गए हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी देवेंद्र झाझरिया। जो देवेंद्र झाझरिया है वो पद्म भूषण प्राप्त करने वाले पहले पैरा एथलीट हैं और उन्होंने एथेंस और 2016 रियो खेलों में, 2004 पैरालंपिक में स्वर्ण और 2020 टोक्यो ओलंपिक में एक रजत पदक सहित कई पैरालंपिक पदक जीते हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में world golf hall of fame में किसे शामिल किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी टाइगर वुड्स को हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन, स्विस ओपन 2022 महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो इसे जीता है पीवी सिंधु ने। बता दें महिला एकल का खिताब विजेता पीवी सिंधु हो गई जो कि भारत की हैं। वो विजेता की बात करें तो बुसानन ओंग बामरुंग फान है जो कि थाईलैंड की हैं। अगला क्वेश्चन, इंडियन सुपर लीग 2021-22 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी हैदराबाद एफसी। जो हैदराबाद एफसी है इन्होंने फाइनल मुकाबले में केरला ब्लास्टर को हराकर आईएसएल 2021-22 का खिताब जीता है और गोल्डन बूट का अवार्ड बार्थोलोमेओ ओबेचे हैदराबाद एफसी को मिला और golden globe award Prabhsukhan Gill जो कि Kerala Blaster FC club award Hyderabad FC. अगला question, Australian Open tennis championship 2022 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी राफेल नडाल, जो कि स्पेन के हैं। इन्होंने 30 जनवरी 2022 को ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष एकल का फाइनल जीता है और इस जीत के साथ राफेल 21 ग्रैंड स्लैम खिताब जीतने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं और उन्होंने यह खिताब रोजर फेडरर और नोवाक जोकोविच को पछाड़ दिया है। अगला question, Australian Open tennis championship 2022 का महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी एशले बार्टी। ये जो कि ऑस्ट्रेलिया टेनिस खिलाड़ी हैं एशले बार्टी, इन्होंने 29 जनवरी 2022 को अमेरिकी डेनियल कोलिंस को हराकर ऑस्ट्रेलियन ओपन महिला का खिताब जीता है और बार्टी 1978 के बाद ऑस्ट्रेलिया ओपन एकल चैंपियनशिप जीतने वाली पहली ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी हैं और इन्होंने 2019 में फ्रेंच ओपन और 2021 में विंबलडन जीता और 100 से अधिक हफ्तों तक दुनिया में नंबर वन रैंक वाली महिला खिलाड़ी रही। यही है एशले बार्टी जो कि आप टेनिस से संन्यास ले चुकी हैं। अगला question, Vivo pro kabaddi league 2022 का खिताब किसने जीता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी दबंग दिल्ली। जो वीवो प्रो कबड्डी सीजन 8 का फाइनल में दबंग दिल्ली ने पटना पायरेट्स को सैंतीस छत्तीस से हराकर अपना पहला खिताब जीता है। और सुपर आठ का most valuable player Naveen Kumar को, जो कि 17 मैचों में 207 रेड पॉइंट को दिया गया और सीजन का टॉप रेडर पवन सहावत हैं, इन्होंने 24 मैचों में 304 रेड पॉइंट को दिया था। और टीम पुनेरी पलटन की ओर से मोहित गोयल को new young player of the season दिया गया। अगला question, ISSF world cup rifle और पिस्टल 2022 की मेडल टैली में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा था? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी अपना देश भारत। जो भारत की बात करें तो इन्होंने कुल सात पदक जीतकर भारतीय टीम ने चार स्वर्ण, दो रजत और एक कांस्य के साथ पदक तालिका में पहला स्थान हासिल किया था और नॉर्वे छह पदक के साथ पदक तालिका में दूसरा स्थान हासिल किया और फ्रांस कुल 20 में से तीन स्वर्ण पदक के साथ तीसरे स्थान पर आया था। अगला क्वेश्चन, पुरुष अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 किस देश ने जीता है? तो इसे भी जीता अपना देश भारत ने। भारत ने इंग्लैंड को चार विकेट से हराकर अंडर 19 विश्व कप 2022 का खिताब जीता और राज शेख रशीद और निशांत सिंधु ने 190 रन का पीछा करते हुए 50 रन की पारी खेली और भारत ने एंटीगुआ में रिकॉर्ड पांचवां अंडर 19 विश्व कप खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस महिला फुटबॉल खिलाड़ी ने फीफा सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का पुरस्कार 2021 जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एलेक्सिया पुटेलस। एलेक्सिया पुटेलस ने 2021 में सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला पुरस्कार जीता और 2021 में अपने करियर में पहली बार सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला पुरस्कार ने ऑस्ट्रेलिया और चेल्सी को आगे कर सामंथा केर और टीम के साथी जेनिफर हारमोन्सो को हराया था।
और FIFA men's player of the year पुरस्कार की बात करें तो 10 साल बाद 2001 में महिलाओं के लिए FIFA player of the year award की स्थापना की गई थी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है कि आपको वीडियो पसंद आ रही है। अगला क्वेश्चन, 2022 में पैरा तीरंदाजी विश्व कप चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी पूजा जात्यान, जिन्होंने जो कि 27 फरवरी 2022 को रूकी पैरा आर्चर पूजा जात्यान दुबई में पैरा तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप 2022 के व्यक्तिगत वर्ग में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय बनी है। और पूजा अंतिम मैच में इटालियन पेट्रिली विंसेजा से हार गई और इससे पहले जो श्याम सुंदर स्वामी और ज्योति बलगान की कंपाउंड मिक्स जोड़ी ने चैंपियनशिप में देश का पहला रजत पदक जीता था। अगला question, Asian track cycle championship 2022 की पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी जापान। जापान 18 स्वर्ण, 7 रजत और 2 कांस्य पदक के साथ सबसे अधिक पदक हैं। और बात करें भारत की तो भारतीय साइकिलिंग टीम ने 23 पदक अर्जित किया और एलीट फील्ड में छठा स्थान हासिल किया और 12 स्वर्ण, 14 रजत और 3 कांस्य पदक साथ कोरिया दूसरे स्थान पर रहा और कजाकिस्तान ने 4 स्वर्ण, 4 रजत और 3 कांस्य पदक साथ तीसरा स्थान हासिल किया था। अगला क्वेश्चन, सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022 महिला एकल का खिताब किसने जीता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी पीवी सिंधु ने। इन्होंने दो बार की ओलंपिक पदक विजेता हैं ये पीवी सिंधु। इन्होंने 23 जनवरी 2022 को सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट में महिला एकल का खिताब जीता है। और लखनऊ के बाबू बनारसी स्टोर स्टेडियम में उन्होंने शिखर संघर्ष में मालविका बंसोड़ को 21-13, 21-16 से हराया है। और 2017 में B W F world tour super 300 event में शामिल होने के बाद यह उनका दूसरा सैयद मोदी खिताब था। अगला क्वेश्चन, विश्व युवा चैंपियनशिप 2022 में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय भारोत्तोलन खिलाड़ी कौन बने हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी गुरु नायडू सेनापति। इन्होंने 55 किग्रा भार वर्ग में कुल 230 किग्रा वजन उठाकर स्वर्ण पदक जीता है। और इस स्पर्धा में सऊदी अरब के अली मजीद ने कुल दो सौ उनतीस किग्रा वजन उठाया और दूसरे स्थान पर रहे। और कजाकिस्तान के येरासिल उमरोव कुल तीन सौ चौबीस, दो सौ चौबीस किग्रा उठाकर तीसरे स्थान पर रहे थे। अगला क्वेश्चन, 2021 के लिए फीफा सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता है? तो इस राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी रॉबर्ट लेवांडोस्की। बता दें कि जो बायर्न म्यूनिख के पॉलिश स्ट्राइकर हैं रॉबर्ट लेवांडोस्की, इन्होंने 2021 के फीफा सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार जीता है। और बार्सिलोना के जो स्पेनिश मिडफील्डर एलेक्सिया पुटेलस हैं, उन्होंने फीफा के सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का पुरस्कार जीता है।
अगला क्वेश्चन, बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 की पदक तालिका में किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी नॉर्वे। नॉर्वे ने 2022 बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक में 16 स्वर्ण के साथ पदक तालिका में शीर्ष स्थान हासिल किया और इसके बाद जर्मनी ने 12 स्वर्ण और चीन ने 9 स्वर्ण पदक जीते हैं। अगला question, sports star SS award 2021 में sports star of the year पुरुष का खिताब किसने जीता? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी नीरज चोपड़ा, गोल्डन बॉय ने। नीरज चोपड़ा को मार्च 2022 में 2022 स्पोर्ट्स स्टार एसएस अवार्ड में sports star of the year male का पुरस्कार दिया गया और टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक जीतने वाली जो मीराबाई चानू थी उनको फीमेल का पुरस्कार मिला है। और लवलीना बोर्गोहेन ने sports woman of the year व्यक्तिगत खेल जीता और एवनी लेखना ने para athlete of the year महिला का खिताब जीता। अगला क्वेश्चन, बहरीन पैरा बैडमिंटन 2022 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी 23 पदक। जो बहरीन पैरा बैडमिंटन टूर्नामेंट हुआ था 2022 में, उसमें भारत ने कुल 23 पदक जीता था। अगला question, Dutch F one Grand Prix दो हज़ार का बाईस का खिताब किसने जीता है? तो इसको जीता है मैक्स वेरस्टैपेन ने। देखिए अभी हाल ही में जितने 2022 में ग्रैंड प्रिक्स हुए हैं सारे के सारे विजेताओं की सूची यहाँ पे मैंने दे दिया हूँ, सारा सारा आप एक बार जरूर देख लीजिए, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। जैसे एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स 2022 में मैक्स वेरस्टैपेन ने जीता है, सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स को भी Max Verstappen, Azerbaijan grand Prix 2022 Max Verstappen, Canadian grand Prix Max Verstappen, ऐसे सारे विजेताओं की सूची दी हुई है। अगला क्वेश्चन, 75वीं संतोष ट्रॉफी 2022 का खिताब किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी केरल ने। केरल के मलप्पुरम के मंजेरी स्टेडियम में संपन्न हुए 75वीं संतोष ट्रॉफी 2022 जीतने के लिए केरल ने पेनाल्टी शूटआउट में पश्चिम बंगाल को 5-4 से हराया है और player of the tournament Jijo Joseph को मिला और 9 गोल के साथ शीर्ष स्कोरर जेसिन टीके थे। दोस्तों आपको एक कमेंट में बताना है कि जो संतोष ट्रॉफी पूरा टूर्नामेंट है वो किस खेल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, formula one race Spanish grand prix 2022 का खिताब किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए यानी मैक्स वेरस्टैपेन, जो कि ये रेडबुल के हैं मैक्स वेरस्टैपेन, और उन्होंने 22 मई को बार्सिलोना में स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स जीता है और उन्होंने फरारी के जो चार्ल्स लेक्लर हैं को आगे निकलते समय इंजन की विफलता कारण बाहर हो गए, को हराकर शीर्ष पदक प्राप्त किया और मैक्सिकन सर्जियो पेरेज सबसे तेज लैप के लिए बोनस पॉइंट के साथ 13 सेकेंड पीछे दूसरे स्थान पर रहे। अगला क्वेश्चन, भारत के 74वें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी राहुल श्रीवास्तव। ये तेलंगाना के रहने वाले हैं। ये भारत के 74वें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, जिन्होंने इटली में 9वें कैटोलिका शतरंज महोत्सव 2022 के दौरान लाइव फीडे रेटिंग में पच्चीस सौ की बाधा तोड़कर खिताब हासिल किया। और भरत सुब्रमण्यम जनवरी में देश के तिहत्तरवें जीएम बने थे ग्रैंड मास्टर, और महान विश्वनाथ आनंद भारत के पहले ग्रैंड मास्टर है जो 1988 में बने थे। अगला क्वेश्चन, भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी कहाँ स्थापित की गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी उत्तर प्रदेश में। आपको बता दें कि उन्नत उपकरणों और सुविधाओं के साथ भारत की पहली अत्याधुनिक पैरा बैडमिंटन अकादमी लखनऊ में स्थापित की गई है और इस केंद्र को द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता और भारतीय पैरा बैडमिंटन टीम के प्रमुख राष्ट्रीय कोच गौरव खन्ना ने लाइफ इंश्योरेंस के साथ लॉन्च किया है। और इसका जो उद्देश्य है दोस्तों 2024 पैरालंपिक में भारत की पदक संभावनाओं में सुधार करना है। अगला question, B L W B W F sorry B W F विश्व चैंपियनशिप 2022 महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी अकाने यामागुची। बात करें दोस्तों बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप 2022 की महिला एकल की, तो इसमें स्वर्ण पदक अकाने यामागुची ने जीता है जो कि जापान के हैं। रजत पदक जीता है चेन यू फेई ने जो कि चीन के हैं, और कांस्य पदक जीता है अन सेयोंग दक्षिण कोरिया और ताइवा ताई त्यूजिंग जो कि ताइवान की हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में स्पोर्ट स्टार एसेस अवार्ड 2022 में sport star of the year महिला का खिताब किसने जीता है? अभी इससे पहले मैंने आपको बताया इसका क्वेश्चन, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यानी मीराबाई चानू ने। आपको बता दें कि नीरज चोपड़ा को 22 में स्पोर्ट्स में sports star of the year का मेल का पुरस्कार मिला, तो मीराबाई चानू को रजत पदक जीतने वाली जो कि ओलंपिक में, इनको sport star of the year female का पुरस्कार मिला है। और मैंने बताया कि लवलीना बोरगोहेन ने sports women of the year व्यक्तिगत खेल जीता और औरी लेखना ने para athlete of the year महिला का खिताब जीता है। तो दोस्तों ये थी आज की स्पोर्ट्स 2022 से खिताब से संबंधित टॉप 50 क्वेश्चन जो कि आपके किसी भी एग्जाम के लिए दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए दोस्तों तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।